Hello friends, good morning and welcome back. आज हम क्लेनियर के लोकेशन में हैं, काफी कुश्रत है, और मेरे घर से काफी दूर है, मैं दिखाता हूं कितना दूर है, यह मेरा घर है, और यह मेरा लोकेशन है, तो लोकेशन के बारे में थोड़ा भी में बात करता हूं, यहां दिखाता हूं कि क्या होता है लोकेशन में, किस तरह से आपको विजिट करना तो मैं दिखाना चाहूंगा कितना दूर आये है ये मेरा घर है और ठीक घर के सामने इसकुल क्यों जा रहा है घर के सामने ठीक एक ग्राउंड है एक लाव है तो उसके सामने अब देख सकते है ये स्पॉर्ट है तो ऐसा अकसर होता है आप अपने आपके घर के पास में भी बहुत खुब स्पॉर्ट होता है तो इसके साथ मैं थैंक्यू करना चाहूंगा कुछ मैने पहले आये थे सिकंदर सर बिग कंशर निजी कंशर तो वो आने के बाद ये सब स्पॉर्ट मुझे और ज्यादा दिखने लग गया और अकसर ऐसा ही होता है जो हमारे सामने होता है उससे अकसर हम आन देखा कर देखे तो आप यहां पर देख सकते है फिगर टेप भी मिल रहा है इस तरह से आर्केटिक्चर भी मिल रहा है पर प्रॉब्लम क्या हो जाता है जैसे कि यह एंगल में हम खड़े है इस समय हमारे उपर काफी सारे धूप है तो उसके कारण भी हम थोड़ा सा इधर उदर शीफ्ट करके देखना पड़ता है तो हमेंसा जब भी आप लोकेशन विजिट करते है तो आप इस तरह से थोड़ा सा डिफ्रेंट एंगल में 360 घुमिया हो आप अपर ऑन दा स्पोर्ट गये है जो भी लोकेशन आपको लग जाए कि अकसर स्पोर्ट में जाने के बाद मैं देखा कि बिगिनर्स इमिडियली स्टार्ट करते है तो आप देखिए उसी स्पोर्ट को जैसे मेरा जैसे इधर घर है वो उसके पेड के पीछे चुप गया और मैं चलका है वहां से और यह जो घर को मैं लेफ्ट से उसके सिधा इसक अगर नहीं आता तो हमको नहीं दिखता तो ऐसा ही करना है कि आप लोकेशन में जाने के बाद तुरंद काम नहीं करना इससे पहले मैंने डिसाइट किया था कि यह जो पानी वाला उसके पीछे जो चाया है वहां पे खड़ियों के इसे करने की तो काफी अच्छी तरह नही में एक पेंटिंग तियार है तो कुछ इस तरह से हम इसे कैप्चर कर सकते और यहां पर भी खर भातने के जयएगा अच्छा आप देख सकते। आपे कापी चाया है तो बहुत निस को सकतै कुछ इसतरह से ही औरस्ति हम इससे पड़ा कर सकते हैं दो रखने हैं ग्मेंश्य क मेरे पाफ फ्रापेशनल एक इजल है इसके लिए आप डिस्क्रिश्टिशन बॉक्स में मुझे मेरे नंबर दिया गया उस पे कॉंटेक्क कर सकतें या इसका डिटियल्स में शेयर कर दूँगा तो यह जो है अध्युक्त को आपको उल्टा करना है यह सीधा है उल्टा करना ह के बाद आप क्या करना है कि यह जो ट्राइफट है इसको थेड़ लगा हुआ है उसमें एक सॉकेट है इस तरह से घुमा के टाइट करना है और सिस्टम थरा उल्टा है बाट तीन चार सेकेंड में आपके इंस्टल हो गया यह फिर आप इसे अनलॉक करके इसको उपन कर दीज है तो आपके जो पापिशना लीजल है बिलकुल इस्टल हो जाएगा है हमेशा से मैं क्या करता हूं कि एक इस तरह से कंपोईशन फाइंडर रखता हूं जिसके अंदा से यह मैं जैसे यह कंपोईशन है इससे इसके अंदा से देखता हूं यह कि 해ow past रिखता रौत हुए हैम थूशना बीटिफूल है दो तीन पार्ट में हम कर सकते तो मैं आपको थोड़ा शा दिखा भी दता हूं क्या मैं सोच रहा हूँ इसी कंपोईशन को कुछ हम ऐसे भी बना सकते एक बार और इसी कंपोईशन को ऐसे भी बना सकते हैं तो दो पार्ट में हमें यह बना सकते हैं तो फिलाल तो मेरा प्लानिंग कुछ इस तरह से है तो उसका भी थामनेल मैं तियार करता हूँ तो हमेशा अब थामनेल बनाना है तो जो थामनेल में आपको लगता है कि यह समय बैस टोड़ा ऐसा नहीं है थामनेल में जो आप समय देंगे वो और बहुत जदा ऐडवेंट इस मिलेगा आपको बहुत जल्दी काम हो जाएगा बाकि जैब बडरे पेपर में करेंगे इससे म आपको बहुत जल्दी हो जाएगा तो मैं बस पेपर को भी ये फ्लान नहीं कर रहा हूं कि कितने वाई कितने करेंगे तो जस्ट मैं जो मेरे सामने जो भी देख पार हूं क्योंकि मेरा थामनल है और मैं इसे कुछ इस तरह से जस्ट एक डॉग करता हूं और देखता हूं कि कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है बुरा लग रहा है जो भी है इसे यहां पर थोड़ा छोटा करके डलता हूं थुछ दिर पहले यहां पर बहुत अच्छा वह शैडो चल रहा था तो वसी चीज़ को कैप्चर करना है तो देख लेना है कि कहां पर कैस शैडो है तो शैडो को हम इस तरह से यहां पर रखेंगे और यह अंदर वाला पार्ट में और जदा वहलू ज़्यादा डालना होता है कि अबियस्ली अंदर के पार्ट में जदा डार्क है और फिर उसके अंदर और एक जो दरवजा बना है वो और जदा डार्क आएगा तो यह है पेंटिंग में डेप्थ अंदर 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 मतलब शैडो के अंदर भी जो सिलसीला चल रहा है उसे देख प प्रिफ्लेक्ट लाइट भी उसमें आ रहा है उपर टाली के लिए खुद का कलर है अगर सिंगल पिंसिल से आप काम करते हो तो आपके तो कलर देना ही पड़ेगा यहां पर यह क्लियर हो जाता है कि इसका खुद का कलर है जो की रेड हो चाहे उसके जो च्छत में जो भी कलर ह हो एक वैलू है वह है चाहिए अभी हमें देखना है कि इसके साथ इसके कंपरिजन में कौन ज्यादा डार्क है तो आप तो ना आँखों के पलकों को आधा-धा बुझाएंगे तो आपको यह ज्यादा डार्क दिखेगा अधर बाइस आप उससे ब्लैकन हॉइड में फोट कि है हम आटिस्ट दो खीर की लागा सकते अगर्पर कि बनाने से अच्छा लगते तो हम दो कि बना सकते हाई यहां पे दिवार का सप्रेट को गया तो टोड़ा डार्क मंआए और बाइन करते हुए और यहां पे तोड़ा सा जैसे टाली टूटा हुआ होता है तो उसके ईस और जो रंग फ़र सामने घर। श・・・ इंप चालेंगे लूदिक … जाभगषे। jot जते हैं। पूछ इस तरह से फालिवार सामने कुछ गर पक्रेट कोई चाहिए। मुद्व मेुदाफल जाते हैं। तो यक चाहिए आन्म स्वाने की सब्सक्राहिं। यह पुरा ही planning है तो इसमें कुछ problem नहीं, जो भी कुछ हम कर सकते हैं, जो भी लग रहा है वहां से हम contrast हूठा सकते हैं, यहां पर पीछे का जो घर में, घर का जो एक छोटा सा बना हुआ है, अलग से बैकेट उसमें हैं, कुछ यहां पर कुछ shadow और गिर रहा है, इसका भी karma है, कुछ केले का पेड़ यहां पर देखने को मिल रहा था, interesting, तो कुछ इस तर से यहां पर कुछ dark आएगा, इस घर का भी dark है, light कुछ इस हिससा से ऐसे आ रहा है, और यहां पर depth के लिए हमें दिखाई दे रहा है, कुछ यहां पर इस तर से घर है, तो इसके according हम चेक कर सक कि उसका क्या height है, यहां पर जो contrast है, जैसे मैं अभी दे रहा हूँ, इस से कम होगा, क्यूंकि वो pass में नहीं है, दोरा दूर है, तो यह जो है, एक हलका color से फास्ट वास्ट में वो निकल जाएगा, फास्ट वास्ट में यह निकल जाएगा, और इस तरह से कुछ बिल्डिं है, उसे कुछ इस तरह से, डाल सकते हैं, अभी उसके कारण क्या होगा, यहां पर भी कुछ dark हम है, देखने को में जोगा है, फिर यहां पर सामने यह आ गया, तो इस तरह से क्या होगा, एक दूस्टर के जो position है, वो भी हम दिखा पाएंगे, obviously जो figure है, वहां पर अगर कोई चल के जा रहा है, तो उसमें catching कर लो, तो अगर catch कर लिया, आप देख पाएंगे कुछ figure के height क्या है, और वो मैं खड़ा हूँ, तो मेरे eye levels पे ही वो सारे मिल रहेगा, तो यहां पर भी ऐसे ही हो सकते है, कि eye levels पे है, तो थोड़ा सा, और height होगा, भी figure नहीं है, अभी figure आ र दर्वाजा है, दर्वाजा के according आप figure को बना दीजिए, उसके इसाब से बाकी बाहर जो भी figure आप डालना, डाल दीजिए, यह तोड़ा बड़ा हो गया, यह कट दो, तो बाकी इस size में हमें बनाना है, सारे figure, तो इस तरह से सारे आप planning कर सकते हैं, और eat thumbnail बहुत जरूरी है, बाकी पेर पोदा है, यहां पे गिरिनरी है, तो वो नटी है, इससे आपको याद करने के लिए गवर, याद दिखाने के लिए मैं, यह इतना खुबसुरत है, और राइट में जो shadow part बूरा था वो यह है, तो दो composition already है, यहां पे एक ही साथ दो composition, तो यहां पे मैं इस तरह स 20 by 15 इंच का, तो करते हैं, पूरा पेपर में, तो thumbnail जो बनाना है, उसे फेंगना नहीं है, उसे रखना है आपके पास, और वो thumbnail के साथ ही आपको चलना है, मैं भी आप ही वोई कर रहा हूँ को, thumbnail के सबसे ही मैं, जो भी मेरा planning है, thumbnail के साथ से चलेंगे, तो यहां पे मैं, लैंस्केप में ज़्यादा लेना, तो इस घर का हाइड नहीं कर सकती ज़्यादा, वो ज़्यादा हाइड कर दूँगा, फिर मुझे वो बाकी elements बनाना मुस्किल हो जाएगा, तो वो calculating हम thumbnail से ही चेक करके कर रहे हैं, thumbnail के ही सबसे ही कर रहे हैं, और जो pencil lines बगरा है, वो थोड़ा सा हलका ही रखियेगा, ताकि water color थोड़ा सा साप सुत्रा मनता है, जो भी हमने प्लान किया वही कर रहे हैं, यहाँ पे जो यह वला है, यह काफी कम है, थोड़ा ज़्यादा लाइन लग गया, कुछ इसके अंदर भी वो दर्वाजा डालेंगे, यहाँ पे जैसे, अभी अभी जो planning किया, यहाँ पे जैसे खिरकी डालना है, डाल दो, वो light वाला हिस्सा ऐसा, मान लो कि कुछ टाली टुटा हुआ, उसके अंदर से वो light आ रहा है, तो interesting होता है वो कुछ ऐसा, अगर shadow आप बनाते हैं तो, यह main सामने का कुछ इस्तर से घर है, और फिर उसी के according फिर जो बाकी हम एक चीजे दीखने को मिलता है कुछ, जो भी कुछ है उभी, तो कुछ वान पॉइंट मैंने निकाला आए लेविस पे, उस पॉइंट के जेरिए, पॉइंट में जो भी घर है उसके जो खिर की बिर की अच्छी तरह रहा हो सकता है, बट यह जो खिर की है, इसका प्रियूटी उतना नहीं है, इतना डिटर्स नहीं है, सब मर्ज हो जाएगा, अब सजेशन में यह लेफट बला हम निकालेंगे, यह सब कुछ जो है, काफी प्यारा साथ शैड़ो है, जो वो ग्राउंड के उपर आ रहा है, यह वाला एरिया, सामने भी कुछ शैड़ो दिख रहा है, तोटल ही, यहां पर ड्रामा क्रेट हो रहा है, जो भी देख पा रहा हूँ, और यहां पर भी एक, पीछे का घर था, जो दिखा है आपको कुछ शैड़ो, यहां पर चलते कुछ केले का, केले का पेर हम यहां पर नालीयल के पेड़ लगा सकते हैं, यहां पर भी नारीयल के पेर लगाओ तो ठीक है, आप केले का पेड़ भी बड़ा बड़ा लगा दक तो यहां पर पेर भी लगा सकते हूँ, ताकि आपके कॉमपोजिशन थोड़ा अब भाड़ जाए बस एघव है, गे तो कुछ इस तरह से पूरा पेपर को मैंने यूज किया और कुछ इस तरह से अभी जैसे कि कुछ वजफशीगर जैसे मैं बात करते हैं यहां पर कुछ दर्वाजे के साइड से तो यहां पर दूर जैसे एक दो फीगर डाला है तो यहां पर आई लेवल पर मैंने हेट रखा यहां पर थोड़ा सा उचा है इसके विशे थोड़ा सा उठाया इस पर स्टेज में थोड़ा सा फीगर बढ़ा भी हो गया और कुछ इस तरह से तो बहुत डार्क लाइन बहुत साइड लाइन नहीं करना बहुत लाइक लगना है और देखिए जो भी मैंने प्लानिंग था यहां पर किया यहां पर सबसे ज़्यदा हंड़ेट पर समय लागा ना आपने लाइट अन्शेडो सब कुछ मेंटें करना है अब है अभी मैं कलर सुरू करता हूं ओके तो जैसे कि कपी धूप है करक्ती धूप है तो ऐसे में आप क्या कर सकती है वहां पर जो कलर है यह लोकर को आप यूज़ कर सकते हैं फास्ट वास्ट में कर दो में बादा जली अपक्ती है यह यह लोग है कर दो ना खास्ट वजड़ों कर सबक्रता है यह लो यह अब्सक्ता है यह लोग है झाल झाल तो मैं आच्छी तक पेपर को गिला कर दिया एक लाइट ली यूलो अकर के साथ बहुत ही लाइट ली आप को समझना होगा कि कितना लाइट है अभी पेपर पुड़ा गिला है आसमान में कुछ अल्टमिरिन अल्टमिरिन के साथ थोड़ा सा ओरेंज बहुत लाइट मुझे नहीं दिग रहा है तो जैसा मुझे लाइट दीग रहा है वो वैसा है वैसा ही कर रहा हूँ आल्टमिरिन के साथ बन तंबर थोड़ा रूट मेंट कुछ झांत हो झाड़ा थोड़ा अंतौ अलिब ग्रेन ऐसा कलर भी थोड़ा से टच अप दिया कफी पेर पोदा है पेकड़ में वो भी थोड़ा सा दिख जाए हलका सा ओरेंज का हुआ देंगे इसके चट पे थोड़ा तर ललल सा है मैसूस यह आपेर भी है और अच्छा ही है थोड़ा सा दोनों तरों बैलेंस भी बन गया दूरवाला घर में टारकोिस का वो कलर देख रहा है बढ़ बहुत ज़्यादा नहीं हम बहुत गलती करते हैं यहीं पर बहुत ज़्यादा टारकोिस दिखता है और फास्ट वास में आप एक दूसरे को पुड़ा भाई-भाई बनाना है सब मिलने देना एक दूसरे के साथ अब यहीं टारकोिस ब्लू के साथ बैलेंस करेगा यहाँ पर टीन सीड होके और कुछ लाइट ग्रीन यूज़ करेंगे जीकि केले के पेत्ते अगर पत्ते बना रहे हैं तो इनिसियल स्टेज में यह लाइट कलर डालना है हाला कि बहुत ज़्यादा नहीं एक दो पत्ते दिखाएंगे क्योंकि काफी साइट में है यह अब यह अच्छा लगता है हर किशी को वह हम बनाते रहते हैं यह यह गलत फैमी है ग्राउन के अंदर थोड़ा सा ग्रिनरी भी है उसके साथ थोड़ा सा बंटमबर भी यूज़ करते हैं और जैसे कि मैं कहा रहा था फास्ट वास्ट में एक दूसरे के सब मैं मिक्स कर देया हर जैगा का जो कलर का फीलिंग है वो थोड़ा थोड़ा आपको दिखने लग रहा है अल्टमेन के साथ बंटमबर थोड़ा सा पेंस ग्रे तो यह क्या है वो नानिल का पेड़ दूर रखने के लिए इसका जो कलर में ध्यान रखना है काफी उभरता हुआ कलर नहीं उस करेंगा ग्रिन नहीं उस करेंगे जादा काफी घड़ा इतीं और यह क्या है गिले गिले पर हमको यूज़ करना है वेट नच्वी उसकना है गिले पर हमको यूज़ करना है तो काफी रेंडम और मज़ेदर स्टोक्स के साथ हमने वेग्ड़ॉंड को कलर हैड़ उन किया है तो यहां पर मैं थोड़ा से स्टॉप करूँगा क्योंकि बहुत ज्यादा गिला है और फिर ज्यादा ड्रामा हो जाएगा तुम्हें यहां पर नेश्रली से ड्राई होने दे रहा हूं हुआए बायो हैं बालो क्यों चे मेरे चे मेरे चे मेरे चे ठाकुमा मेरे चे ठाकुमा मेरे चे मेरे चे क्या लाँ तुम्ही दूस्टू कर जो, की दूस्टू कुड़े, तुम्ही दूस्टू कोर भेना थाकमा मार भेना, यहां पर में हलका से ऐप कलर वस्ट लगा दिया इस पर, खिक़्िए वो मीडल टॉन का, मीद टॉन का जुरूरी है, यहां पर जो केले का पत्ते है वो एक जैसा लाइट ग्रीन नहीं होगा तो उसमें कफी डिफ्रेंट कलर है तो यहां पर देखो यहां पर बहुत सारे कहानी चल रहा है बच्चा पटी का तो ज़िए क्या कर रहा है ध्युद्ध मीड टून में आ रहे हैं यहां जैसे सकेल है वो मेंटेन करने की कोशिश करेंगे जैसे कि ओरेंज के साथ कुछ अल्टा में इनका मीक्स करके कलर ज़्यादा मदब डार्क नहीं जाएगा वोटर अच्छा मेंटेन करना तो अल्टा में बन टूमब तो जो भी यहां पर भी कर रहा हूं वो वोटर नवेट पर थोड़ा था सजेसन माफिक और इसके अंदर थोड़ा ड्राइब रास से आप खिरकी बिरकी बना सकते हैं तो इस तरह से कुछ घर का पोजिशन मैसूस करा दिया ठीक है उनी कलर में थोड़ा सा ओलिव ग्रिन की माच एक्टा दूटो दाओ पोड़े खाब पोड़े ओके यहां पर भी जो कलर है और वहां पर भी कुछ शैड़ो एड़ो आ रहा है बहुत प्यारा था तो यहां पर टारकोई के साथ थोड़ा टारकोई के साथ थोड़ा सा हलका सा पैंस के ज्यादा नहीं यहां पर टाई तो दूटो अ कि कि आदे साथ थोड़े ने रहा है दोटोगाट। के दशा बसके ज़िता कि आतार पोड़े खाबू़े ने खाल़े ज़िता पोड़े खाची हाँ जौल आच आच तो यह जो है कितना इंट्रस्टिंग शैडो हो गया उस पर बड़ा मज़ा आ रहा है वैसे देखने में और यह घर कंटीनु जाने के बाद यहां से अलग हो रहा है गटियां भी बहुत सरे वाटर के साथ में यह काम हो रहा है यहां पर कुछ खिर्की है अल्टमेंट के साथ यहां पर जो कंट्रस्ट है थोड़ा सब कम रखना पड़ेगा और जो भी है वो गिले गिले पर रखना पड़ेगा प्यत्त पर जो जएक फिरूपा गया बहा है हर घर के जो नीचे वाला पाड में से रेट ब्रा इसा कलर होता है तो भी हम ने यहां पर यूज किया और यहां पर मीठा सा वह लाइट कलर गूम हो रहा है तो टीशू से जुरूर उसे लिफ्ट करूंगा अब बाद में उसे अच्छी तरह स्टेप्स भी बना सकते स्टेप्स भी है वहां पर और इस तरह से थोड़ असालग करने से वह लाइट थोड़ असर दिखीगा तो पहले साच्छी तरह मेंटेन करना चाहिए था हो जाते है मिस्टिक हुई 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 इस तरह से कुछ ब्यूटिफिकिशन को एड़ कर सकते है तरह से यहां, को यहां ब्यूटिकिशन को ब्यूटिकिशन को एड़ को एड़ दो कि अज़िकिशन को एड़ को एड़ को एड़ती है कर दो हुआ है। विश्टाली के चाहद में बहुत लाइट है और यह अगर जो उत पड़े तो बाद में ऐसे थोड़ा डाउन करूँगा फिलाल तो हलका लेयर से छोड़ा है यहां टारकुष के साथ थोड़ा सब बंटम बरके मिक्स किया इसा आप कर दो हम इसाफ थिवें पिला एने कर दोड़ा है वहां टू़ाला डाली के बंटम टार शोड़ा राइट कर दो हम पिलाएट कर दोड़ा है यहां अवां गभाश पिलाएट के साथ कि भली कि अधिस लुटना तुट हैं गुट हैं पुट हैं जुट हैं जुट हैं तुट है. कर दिक अ गज कर दोग ling जार बजस醜ा कि अ इसके अंदर भी चाया होगा क्योंकि इस टाली का चुछाया है इसके अंदर आएगा तो कभी इंटरस्टिंग लाइटन शेड़ो देखने को मिल रहा है यह जो कलर है उस पार बला है थोड़ा लग से बैकेट हो रहा था अजया हो झाल झाल अल्टा मेरीन औरेंज के साथ थोड़ा सा इसके लेना पड़ेगा तब हम यहां पर ज्यादा डार्क्यूज कर सकते हैं अल्टा मेरीन पर ज्यादा पर ज्यादा डार्क्यूज कर सकते हैं अल्टा मेरेन, यहां पर भी उसी के साथ थोड़ा था, डार्खाम डाल सकते, जितना काम ओईटन ओईटफे हो उतने हैं, अच्छा है। अच्छा मेरेन, यहां गार्खाम थासुने था है। विछे का दिबार पे वो कापी ओल्ड होने के करण यह ड्राइब रास है प्राइब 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 रास है कर दो इसी में थोर सा हम कलर एड़ करेंगे और देखो इस काम के साथ क्या मेला प्राइब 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 रास है फिस यहां पे ताजा ताजा बन रहा है तो मुझे ओफर किया गया थैंक यू प्राइब प्राइब अगर प्राइब अगर मेर में ऐसे खाने को भी मिलता रहा है पिंडिंग अच्छा होगा की नहीं कुछ खुछ कॉंटस तोड़ा डार्क आल्मेन बंटम भर आप यूर डिर ब्राउन भी उज़ कर सकते हैं अ ज़्ट बहुत ज्यादा वह शुरू में यूजनिए हुआ कपी देर बाद हो रहा है वह जो कलर यूज कर रहा हूं शुरुमें यूज नहीं हो रहा है, काफी देर बाद हीूज हो रहा है अभी भी हलका अलका गिला है और वही चाहिए जिससे की अच्छी तरह मर्ज हो जाएगा अच्छी तरह मिंस तोड़ा तोड़ा मर्ज होगा तो वो हाट नहीं लगेगा अच्छी तरह मिंस तोड़ा ज़ा है झाल झाल प्लान किया था यहां पर बनाएंगे झाल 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 तो बाकी सब एरिया में का ड्रामा में रह गया फुरा ड्रामा होता गया झाल यहां तो झाल धुझाल अलिप ग्रीन, बन तंबर, बाकी अरिय में क्यों ड्रामा कर रहे है, कि यह थोड़ा और आटेक्टिव हो, या इसमें एक फ्रेम मिले, यह फोर्गार्ड में थोड़ा सा कलर में कांट्रास्ट दिया, तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा ड्रामा करना पड़ता है, तो वाटर कलर किया, ड्रामा नहीं किया, तो क्या किया, तो बहुत ही हलका सा समझ में आ रहा है कुछ यहां पर, फेर पौदा का, बाकी सब टिक्चर में ही निकल गया, टिक्चर के लिए आप कोबल ब्लैक या लूनार ब्लैक के इस्तेमल भी कर सकते हैं, पेंटिंग को सॉप्ट रखते हुए, डार्क ले करता है, बहुत है, बहुत है, फोरा फोरा डिट्रेल देना परता थोड़ा सा, सुन्दा लागने के लिए, बहुत है काहिए ? जामें जार्क इस्तेम मेज़ कोबल देना लागने का लिए सवटते हैं, कि हुल जाला words ओते है, बट यहां पर कलर यूज़ करने के लिए बहुत हलका करके उसकर न पड़ेगा उसी कलर को मैंने पर हलका कर जा सकत हुआ तर कर दो कि लगไมगर आपैक सुट हुआ पर हुआ हुआ आ यू़ख यू जॉआ ग। बस यहां पर अभी थोड़ा फिगर एड़ करने से जो हमारा पेंटिंग है जो हमारा पेंटिंग है हमेशा चोटे काम कर रहे हो तो उसमें ज्यादा दियान रखना है बड़े काम में दिक्कत नहीं आता है चोटे काम में दिक्कत आता है कालर कैसे इंटरस्टिंग हो बहुत थोड़ा सा आपको मन में सोचना पड़ेगा जो हमें जो हम कर तो हम कॉमा जाया का रहा हो तो उसमें जो हमारा पड़ेगा झाल झाल प्राइट कलरी उसकिया थोड़ा सा ओमैन तैप का कुछ बनाया तो रंग बे रंग बे थोड़ा सा डाल सकते हैं कुछ प्रॉब्लम नहीं बहुत सारे रंग डाल दिया कि अभी रंग बेटिता और लोड़ा सा रंग प्रॉब्लम नहीं प्रॉब्लम नहीं यह बंग प्रॉब्लम नहीं तो आपस में वो थोड़ा सा कर दिया था कि कुछ ऐसे बात्चित चल रहा है थो ऐसे महसूस हो पर इसके लिए आपको प्रेक्टिस करना परता है फीगर तब ही हो सकता है तो फीगर भी खड़ा है वहां पर उसके शैड़ो बर्ज डाल दो थो थोड़ा सा हुआ है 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 यहां पर कुछ हाइलाइट था थो थोड़ा सा इसलिए मैं कलर को लिफ्ट करता हूं वो चछत के उपर लेफ शाइड में अब वो लाइट थोड़ा सारेज हो गया स्पैचूलर का जो यूज है मेरे और एक चैनल है जो कि प्लिनियार नहीं होचिन तो हजरा चैनल पे मैंने स्पैचूलर के यूज मैंने बताया कि कब करना है कैसे करना है स्पैचूलर तो वहाँ पे जाके आप तोड़ असा देख सकते इस चैनल को अचिनता हजरा यूटीब चैनल को और यहाँ पे भी आप देख सकते कि किस तरह से मैंने स्पैचूलर का यूज कर रहा हूँ तो इसके लिए थोड़ असा पेपर नमी रहना चाहिए अचिन अचाहिए तो यूज करे असा अस्तों सकते किस तरह साथ रहना चाहिए प्रिटे नहीए पुप यद लग अुच हु अुप नुप युब युफ नुप युप युब युद्ट। अँब युब युब युफ अबश्प लोगफ लोगफ युब को प्रॉप आनिवाना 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 करदा अ कर दो फिर तो से हो जो ये रहांता है ड्राइब्रस तो कुछ भी कर सकते आप आगे पीछे इस तरह से शोल्डर के पूर एक हाइलाइट देना है चाइनिस वाइट जो की कैमिल का है अगर चाहे लाइट में रहे चाहे अंधेरे में रहे यह थोड़ा दे दो अंधेरे बाला थोड़ा हलका कटाया है जैसे में लगाया तो उसे हलका करना है हुआ है बट लाइड में जो है उसको तो एकदम प्रॉपर कॉंपोईशन को एंगेज करने के लिए कुछ एक रिगर ब्रस के जरीए और कुछ बना देते जैसे कि कुछ इलेक्टिक पॉल यह और कुछ जैसे यहां पर प्लैड लग रहा है उसको आगे पीछे करने के लिए और थोड़ा सा हलका सा ग्रीन की ओर लेके आना है तकि वो दूर से पास में थोड़ा साब दिखा पाए अगर लगता है कुछ ऐसे इंगेच करना है तो बहुत उचका है बहुत कुछ को इस तरह से आप नेचरली दिखा सकते हैं और सब को दिखा भी सकते हैं और सब को ऐसे मदब सबको हाइलाइट नहीं करना मदब दिखाना भी है उसमें उसका बेनिफिट लेना है बस उसको दिखाने के मदब जैसे कि यह दिखाया इसका एक सैड़ो आया और एक यहां पर खाली-खाली फंथा वह दूर हो गया तो इस तरह से आप उसमें एड़न करना है बहुत ज्या तो आज का कुछ इस तरह से कंपोईशन है मैं उमिद करता हूं कि आपको अच्छा लगा इसी तरह से वीडियो में लेके आता रहता हूं और इस चैनल में भी बहुत सारी वीडियोस है लगबग 15 वीडियो आज के डेड़ में है नमबर 20 मैं उसे यूज कर रहा हूं दे रहा हूं तब उसे देख सकते हैं यहां पर सीख सकते हैं इसके साथ मेरा अच्छिन तो हजर यूट्यूब चैनल भी विजिट किजिए वहां पर डे टू डे आपको कुछ ना कुछ नॉलेज मिलेगा तो थैंक्यू सो मच आज के लिए इतना ही है और मिलते हैं नेक्ट कमपोईशन के साथ टाटा बाबाई थैंक्यू